ओम शांति। आज आपका बानवे दिन का वरदान और आज ईश्वरीय वरदान में परमपिता परमात्मा हमें अपनी लक्ष्मण रेखा के बारे में याद दिलाते हैं। <clears throat> बाबा कहते हैं कि वो लक्ष्मण रेखा अगर लांगोगे तो उदास, मुरझाए हुए, अशक्तिशाली महसूस करोगे, दुखी हो जाओगे। और अगर लक्ष्मण रेखा के भीतर रहोगे तो सदा सुखी, सदा ही प्रसन्न, सदा खुश, उमंग उत्साह में रहोगे। तो लक्ष्मण रेखा कौन सी है जिसको हम पार कर लेते हैं? उस सोने के हिरण को देख करके रावण की लंका में चले जाते हैं और अपने ईश्वरीय मर्यादाओं को उल्लंघन करके हम दुखी हो जाते हैं। और लक्ष्मण रेखा के उस पार तो दुख है और इस पार सुख है। तो आइए देखें आज परमात्मा कहते क्या है हमें इस लक्ष्मण रेखा के बारे में, इस मर्यादा के बारे में। <clears throat> तो आज बाबा कहते हैं, बुद्धि रूपी पांव, जैसे कहा जाता है ना कि अंगद का पांव कोई हिला नहीं पाता था, तो कौन सा पांव है? इतना विशाल हो जाता था, हनुमान जी भी बहुत बड़े हो जाते थे तो उनका पांव को हिला नहीं पाता था। मतलब दृढ़ संकल्प का पांव, कोई किसी का पांव इतना बड़ा थोड़ा हो जाता है, वो केवल दिखाने का मतलब है कि आपने कोई चीज में दृढ़ निश्चय कर लिया है तो आपका कोई बुद्धि रूपी पांव हिला ही नहीं सकता, आप उसको करके ही रहेंगे, पाके ही रहेंगे। तो उसी चीज को हम आध्यात्म में समझते हैं कि बुद्धि रूपी पांव मर्यादा की लकीर के अंदर रखने वाले, एक मर्यादा है जो कि लकीर है उसकी, कि क्या सही है क्या गलत है, कौन से अच्छे कर्म है कौन से बुरे कर्म है। कर्मों को देखें तो कर्म हमारे सिर्फ बोल चाल से नहीं स्टार्ट होते हैं, मनसा से, मतलब कि संकल्पों से, मनसा वाचा और फिर हाथ पैर से जो कर्म करे। आंखें भी कर्म करती है, क्रोध दिखाना है तो आंखें बड़ी बड़ी कर दी है ना, लोभ भी दिखता है आंखों के अंदर, तो ईर्ष्या भी दिखती है आंखों के द्वारा, तो ये सारी चीजें कर्मों के अंदर आता है। तो बुद्धि रूपी पांव मर्यादा की लकीर के अंदर रखने वाले, सर्व प्राप्ति संपन्न, सारी प्राप्तियां उनको होती हैं अगर उस लकीर में रहते हैं जो कि परमात्मा पिता ने बताई हुई हैं। संपन्न शक्तिशाली भव, तभी हम शक्तिशाली बनते हैं ना। तो अगर हम अगर उस लकीर को पार करें तो हम अशक्तिशाली, कि हमें ऐसा महसूस होता है कि कोई शक्ति ही नहीं रही हमारे अंदर, उदासी छाई रहती है। तो इसी चीज को और विस्तार में चल के समझते हैं। जो बच्चे बुद्धि रूपी पांव, हम बच्चे हैं ना, हम आत्मा परमपिता परमात्मा के बच्चे हैं, वो भी प्रकाश बिंदु स्वरूप निराकार परमात्मा, मैं आत्मा भी प्रकाश बिंदु स्वरूप निराकार हूं। बस ये हम भूल चुके हैं, इसलिए हम अपने आप को शरीर समझ चुके हैं और इस कारण हम अपने आप को कई धर्मों में, कई प्रांतों में अपने आप को बांट दिया है हमने अपने आप को। तो एक ही चीज कॉमन है सारी आत्माओं के बीच में, सारे मनुष्य के बीच में, कि वो सब आत्मा है, प्रकाश है, उस दृष्टिकोण से देखना है। ये पहला लेसन हमें परमात्मा ने ब्रह्मा कुमारी में सिखाया है।
क्योंकि वो स्वयं क्या है? आत्मा अभिमानी है। उनका शरीर ही नहीं है तो वो कभी भी शरीर के संकल्प में आएँगे नहीं, वो अच्छी चीज़ संकल्प में आएँगे नहीं, बुरे संकल्प आएँगे नहीं, लोभ अहंकार आएगा नहीं, क्रोध आएगा नहीं, इसलिए वो सदा ही आत्मा अभिमानी है। और हमें भी सबसे पहला पाठ आत्मा अभिमानी होने को सिखाते हैं। तो जो बच्चे बुद्धि रूपी पाँव जरा भी मर्यादा की लकीर से बाहर नहीं निकालते तो आत्माभिमान मतलब मर्यादा में है। देह अभिमान मतलब मर्यादा की लकीर लक्ष्मण रेखा को पार कर दिया। वे लकी और लवली बन जाते हैं। लकी कैसे बनते हैं कि उनसे कोई पाप नहीं होते हैं तो हर कार्य उनका सफल होता जाता है। और लवली बन जाते हैं, पाप करोगे तो उदास रहोगे, बदुआएँ मिलेंगी, और अगर आप मर्यादों में रहोगे तो आप लकी भी रहोगे और लवली भी रहोगे। तो आप कहते हैं उन्हें कभी कोई भी विघ्न अथवा तूफान, विघ्न कहाँ से आएँगे? जब हम पाप करते हैं। सबसे पहला पाप तो हमारे संकल्पों में चलता है, किसी की बुराइयाँ देखना, किसी का बुरा सुनना। तो बाबा कहते हैं ना, ना बुरा सोचो, ना बुरा देखो, ना बुरा सुनो, ना बुरा बोलो। तो ये चार बंदर हो गए, सोचना भी आ गया एक। तो सोच से ही बीज, सारे कर्मों का बीज सोच से है। तो उन्हें कभी कोई भी विघ्न अथवा तूफान, तूफान कब आएँगे? जब अपवित्र सोचेंगे, अपवित्र किसी के बारे में किसी की कमियाँ कमजोरियाँ देखेंगे। उन्हें विघ्न अथवा तूफान, परेशानी, परेशानी, किसी परे व्यक्ति से आई हुई अपनी शान के ऊपर हानि, है ना। तो हम अपनी शान में कब रहते हैं? जब हम आत्माभिमानी रहते हैं, जब हम दूसरों का चिंतन करते हैं, उनकी बुराइयाँ देखते हैं, ऊंच नीच के भाव में आते हैं, भावना में आते हैं, तब हमारे अंदर परेशानी आनी शुरू होती है। उदासी, उदासी <clears throat> मतलब किसकी दासी? किसी और की दास बन जाना, किसी के लगाव में आना या किसी के झुकाव में आना, किसी से बहुत इंप्रेस हो जाना, वाह वाह करना, परमात्मा की वाह वाह की जगह मनुष्य की वाह वाह करना शुरू कर देना, वो है उदासी का कारण, परमात्मा कहते हैं। और फिर किसी के झुकाव में आना, है ना, किसी को नीचा समझना अपने आप से, तो फिर क्या हो गया? दृष्टिकोण कौन सा हो गया? इन आंखों वाला दृष्टिकोण हो गया। परमात्मा कहते हैं मैंने सब बच्चों को इक्वल गुण दिए हैं, बस यही है कुछ बच्चे कुछ गुणों को संभाल के रखे हैं, मोती जैसे संभालते हैं ना, जेवरों को संभालते हैं, तिजोरी में रखते हैं, और कुछ बच्चों ने वो खो दिए हैं, वो तिजोरी में संभाले हुए जेवर जो गुण और शक्तियां दी थी। इतना ही फर्क है, लेकिन सब मेरे बच्चे हैं तो किसी को जज नहीं करना है। फिर बाबा कहते हैं उदासी या आ नहीं सकती अगर हम उन मर्यादा में रहेंगे। यदि आती है तो समझना चाहिए कि जरूर बुद्धि रूपी पांव मर्यादा की लकीर से बाहर निकाला है। वो सोने का मृग सिर्फ धन नहीं था, वो सोने का मृग सिर्फ वो सोना नहीं था, वो सोने का मृग में बहुत कुछ आ जाता है। आपका सिर्फ लोभ नहीं है वो, आपको नाम मान शान चाहिए कि मैंने सोने का मृग पा लिया, कि आपने कोई ऊंची अवस्था पा ली या कुछ ऊंची पोजीशन पा ली, तो आपको नाम मान शान चाहिए। तो आप औरों के दास बन गए कि वो आपकी महिमा करें। आप परेशान हो जाएंगे जब आपकी महिमा नहीं करेंगे, आपके आइडिया को नहीं मानेंगे, तो आप परेशान हो जाते हैं, आप उदास हो जाते हैं, आप अहंकार में आते हैं। तो यही सारी चीज़ें आपको उस लक्ष्मण रेखा से पार कर देती है और आप रावण की लंका में चले जाते हैं, रावण की बाउंड्री में चले जाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि इसको मर्यादा को सदा याद रखना, उल्लंघन ना करना। तो समझना चाहिए कि जरूर बुद्धि रूपी पाँव मर्यादा की लकीर से बाहर निकाला है। लकीर से बाहर निकलना अर्थात फकीर बनना। फकीर क्या करता है? दो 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 माँगता रहता है, है ना, मुझे ये दो, मुझे वो दो। तो फकीर बनना, इसलिए कभी फकीर अर्थात मांगने वाले नहीं। हे प्रभु सुख दो, हे प्रभु शांति दो, हे प्रभु आनंद दो, खुशी दो, है ना। तो हम क्या करते हैं, भगवान के सामने घुटने टेकते हैं। भगवान कहते हैं गुणवान बनो, घुटने टेकने वाले ना बनो। तो अगर आप उस लकीर को पार करेंगे तो गुणहीन बन जाएँगे। लकीर को पार करना मतलब सोचना बुरा, देखना बुरा, सुनना बुरा, बोलना बुरा, है ना, परचिंतन करना, प्रदर्शन करना। और कोई अगर आपके बारे में बोले बुरा तो आपके अंदर सहन करने की शक्ति नहीं है, सामना करने की शक्ति नहीं है। तो ये सारी चीज़ें खत्म हो जाती हैं। हम लकीर के पार चले जाते हैं कि उसने मेरे बारे में ऐसे कैसे बोल दिया, मैं अभी उसको दिखाती हूँ वो कौन है, अभी उसको दिखाता हूँ वो कौन है। तो फिर से हमने लकीर को पार कर लिया। तो परमात्मा कहते हैं किसी ने कुछ बोला नहीं, सुना अनसुना करो, अपना स्वचिंतन करो और प्रभु चिंतन करो। मुरलियां दी हुई हैं हमें परमात्मा ने, ये ज्ञान दिया हुआ है, कितना कुछ समझने के लिए, कितना कुछ पढ़ने के लिए, है ना। तो बाबा कहते हैं अर्थात मांगने वाले नहीं, सर्व प्राप्ति संपन्न शक्तिशाली बनो मर्यादा में रह करके। तो इन मर्यादा को याद रखें। आत्माभिमान क्या है? ब्रह्म कुमारी सिखाते हैं। देह का अभिमान अपवित्र, आत्माभिमान पवित्र होता है। इसको आकर समझें, सात दिन का कोर्स करें। आपका दिन शुभ हो, आप तंदुरुस्त रहें, खुशहाल रहें। ओम शांति।